देश के कानून में उनको नहीं दिखता कि सभी गरीबों को का घर हो जाना चाहिए, सभी लोगों को नौकरी होनी चाहिए, सभी की खेती बाड़ी से आमदनी होनी चाहिए, तमाम चीज़ें होनी चाहिए। लेकिन वो कंपनियों के पक्ष में तमाम जो भ्रष्ट माफिया हैं उनके पक्ष में कानून बनाते हैं और संविधान के तमाम जो जनता के अधिकार हैं उनको ख़त्म कर रहे हैं। तो ये सीधे तौर पे आज जो लड़ाई है वो देश बनाम bjp की लड़ाई हो गई है। जो पुराने शिक्षक हैं उनको राजकर्मी का सीधे दर्जा दे दिया जाए, तो इसकी एक लड़ाई है और सरकार इस पर संवेदनशील है। अपने राजा महाराजा जैसे शासन चलाते थे उस ढंग का शासन चलाएंगे। तो ये जो है पूरा तौर पे समाज में नफरत फैला करके, घृणा फैला करके और पूरे तौर पे हिंसा का वातावरण बना के पूरे देश को बर्बाद कर रहे हैं, देश को बेच रहे हैं।
नमस्कार, मैं मनीष और आप देख रहे हैं ek news24। हमारे साथ मौजूद हैं bhakpa maale के विधायक वीरेंद्र कुमार गुप्ता जी। वीरेंद्र जी, आज जो है विपक्षी दलों की बैठक हो रही है, लेकिन इससे पहले बेंगलुरु में नीतीश कुमार के लेकर के एक पोस्टर लगा है। पोस्टर में लिखा हुआ अनस्टेबल प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट, क्या कहेंगे आप?
देखिए, पक्ष और विपक्ष अपनी अपनी बात करते हैं, लेकिन आज पूरे देश की जो ज़रूरत है कि तमाम जो लोकतांत्रिक ताकतें हैं, जो जनता के पक्ष में हैं, संविधान के पक्ष में हैं, वे तमाम ताकतें एकजुट हो जाएं और ये जो पूरे देश में लोकतंत्र को ख़त्म करने का जो bjp ने ठेका ले लिया है कि हम मनुस्मृतिवाद को लागू करके ही यहाँ रहेंगे और देश में संविधान नाम की कोई चीज़ नहीं होगी, और जो पुराने राजा महाराजा जैसे शासन चलाते थे उस ढंग का शासन चलाएंगे। तो ये जो है पूरा तौर पे समाज में नफरत फैला करके, घृणा फैला करके और पूरे तौर पे हिंसा का वातावरण बना के पूरे देश को बर्बाद कर रहे हैं, देश को बेच रहे हैं। तो इन ताकतों को जो bjp के साथ हैं और bjp है, इसको हराना ज़रूरी है। इसलिए तमाम जो लोकतांत्रिक ताकतें हैं वो एकताबद्ध हो रही है और इस लिहाज से वहाँ बेंगलुरु में एक बड़ी मीटिंग हो रही है।
अगर बात की जाए आपकी पार्टी के तमाम विधायक जो हैं, जो नियोजित शिक्षक हैं, उनके लेकर के सदन में बातें रखी आप लोगों ने, समय समय पे आप लोगों ने सरकार के विरोध में बहिष्कार भी किया सदन के दौरान। क्या सरकार किस नतीजे तक अभी तक पहुंची है?
एक तो नतीजा आपके सामने है कि जो ठेका मानदेय की जो व्यवस्था है जिसको bjp ने लाया, अटल बिहारी वाजपेयी जब प्रधानमंत्री बने तो उन्होंने एक पॉलिसी लाया कि जितनी भी नौकरियां होंगी उसमें पेंशन खत्म होगा, संविदा ठेका मानदेय पर लोग बहाल किए जाएंगे तो इसमें एक तरह से एक ब्रेक इसमें लगा, जो शिक्षक लोगों का आंदोलन हुआ, माले ने इसको नेतृत्व किया, इसमें एक ब्रेक लगा कि आगे जो नौकरियाँ होंगी वो वेतनमान पर आधारित होंगी और वो बीपीएससी के द्वारा आयोजित होंगी। तो एक तो लड़ाई शिक्षकों ने जीती और एक तरह से जो अस्थाई नौकरी, पक्की नौकरी की जो बात आती है जिसके लिए माले लड़ रहा है, तो इसमें एक कदम आगे सरकार बढ़ी है, इसमें सरकार ने कुछ पहल लिया है। दूसरी जो बात है कि जो पुराने शिक्षक हैं उनको राजकर्मी का सीधे दर्जा दे दिया जाए, तो इसकी एक लड़ाई है और सरकार इस पर संवेदनशील है। और 18 आज बंगलोर की जो बैठक है उसके बाद से ये आश्वासन दिया गया है कि इस पर हम लोग सहानुभूतिपूर्ण विचार करेंगे, तो हम समझते हैं कि ये भी हो जाएगा। और जो शिक्षकों पर इस दौरान मुकदमे हुए हैं, ये तमाम मुकदमे भी वापस होंगे। इसकी भी मांग हम लोग लगातार कर रहे हैं कि लोकतंत्र में कहीं किसी को अपना हक अधिकार मांगने का, अपनी बात कहने का अधिकार है, इसलिए ऐसे उन उन पर जो मुकदमे की कार्रवाई हुई है ये शिक्षकों पर ये वापस होना चाहिए। तो उम्मीद है ये दोनों काम हो जाएगा।
एक तरफ नीतीश कुमार ने ये कहा था कि 14 जुलाई के बाद नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी दर्जा दिया जाए या नहीं दिया जाए, इसका समीक्षा करेंगे। वहीं प्रधान सचिव जो के के पाठक है, उनका बयान आया, उन्होंने कहा कि जो लोग भी आंदोलन में शामिल थे, धरना प्रदर्शन के लिए आए थे, उन्हें निलंबित कर दिया जाएगा उनको जांच करके। तो क्या ये सही है, ये दोहरी नीति?
ये तो साफ साफ हम बात कर रहे हैं कि सरकार इस पर संवेदनशील है, हम लोगों के द्वारा भी बातें रखी गई है। माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने, माननीय मंत्री वित्त मंत्री विजय चौधरी जी ने, तमाम लोगों ने आश्वासन दिया है कि इस पर हम लोग 18 के बाद बात करेंगे और तमाम शिक्षक भी उसमें नेता होंगे, जो लेफ्ट के विधायक होंगे वो भी होंगे, और इसमें जो समाधान है राजकर्मी का दर्जा मिलना चाहिए जो नियोजित शिक्षक हैं, तो इस दिशा में लोग बढ़ेंगे, हम ऐसी उम्मीद करते हैं। उन्होंने आश्वासन दिया है और ये पूरे तौर पे निलंबन की कार्रवाई जो है ये गलत है और तमाम शिक्षकों का निलंबन वापस होना चाहिए और जो भी मुकदमे हैं वापस होने चाहिए।
आखिरी सवाल, अभी विपक्षी दलों की जो बैठक हो रही है उसमें नाम दिया गया है आप लोग का अलायंस का इंडिया, कि इससे आरजेडी ट्वीट कर रही है और लिख रही है कि इंडिया भाजपा बोलने से भी कतराएगी, डरेगी। वहीं ममता बनर्जी ने ट्वीट करके लिखा है चक दे इंडिया। क्या इंडिया जो नाम दिया जा रहा है आप लोग के फ्रंट का, आप लोग का जो गठबंधन है, क्या ये सही है कि और भी नाम दिया जाना चाहिए था?
ना, ये बिल्कुल ही आज की तारीख में माकूल है कि आज पूरी मोदी की जो सरकार है, जनता पर एक एक जो हमले वो लगातार कर रही है, उसको आप पूरे देश में देख सकते हैं कि किस तरह से किसानों को गुलाम बनाने का, उनके खेतों को छीनने का, उनके अनाज फसल जो हैं उस पर एक अधिकार प्राप्त करने का कंपनियों का उन्होंने रास्ता प्रशस्त किया था और इस हमले के खिलाफ साढ़े सात सौ से ज़्यादा किसानों को शहीद होना पड़ा। जो छात्र युवा तबका है तो चार साल की सेना में नौकरियों की बहाली की बात करके और उन्होंने पूरे छात्र युवा तबके पर एक बड़ा हमला किया, जिसके खिलाफ में पूरे छात्र युवा सड़कों पर उतरे और बहुत सारे लोगों को अभी तक जो है मुकदमे झेलने पड़ रहे हैं। तो मजदूरों के सवाल पर भी उन्होंने ऐसा किया कि आठ घंटे नहीं, कंपनियों के हित में उन्होंने कर दिया कि बारह घंटे कटेंगे और तीन सौ से कम जहाँ मजदूर हैं वहाँ फैक्ट्री एक्ट लागू नहीं होगा और कुल मिला के कंपनियों के गुलाम बन के लोग रहेंगे। तो ये स्थिति जो उन्होंने बनाया है कि समाज का कोई भी तबका है उसके हक अधिकार पर जो पुराने दौर में देश की आज़ादी की लड़ाई में के दौरान जो कानून बने थे, जो संविधान ने बाद में तमाम चीज़ों को बहाल किया था, उन तमाम चीज़ों को वो ख़त्म कर रहे हैं। और देश में केवल वो नफ़रत के आधार पर तमाम तरह की राजनीति कर रहे हैं। आज वो एक राग छोड़ रहे हैं यूसीसी को कोड का, और इसके माध्यम से वो पूरे तौर पे देश में एक हिंसक वातावरण, नफ़रत की राजनीति करने पर तुले हुए हैं। क्या उनको ये नहीं लगता कि जब वो एक देश एक कानून की बात कर रहे हैं तो इस देश में सभी नौकरियों में आपको वेतनमान होना चाहिए? ये नहीं दिखता है। ये नहीं दिखता है कि एक देश में एक मजदूरी होनी चाहिए। तो मनरेगा जो केंद्रीय योजना है खेत मजदूरों गरीबों के लिए चार सौ उनतीस रुपये से कम मजदूरी नहीं होनी चाहिए। न्यूनतम मजदूरी जो है केंद्रीय ये है कि चार सौ उनतीस रुपये मजदूरी हो, और बिहार में उन्होंने दो सौ अट्ठाईस रुपये रखा है। तो ये एक देश एक कानून का जो मामला है वो पूरे तौर पे उनका एक तरह से पूरे कंपनियों के पक्ष में नफरत फैला करके, हिंसा फैला करके और पूरे संपूर्णता में लोकतंत्र को, संविधान को ख़त्म करके फांसीवादी शासन कायम करने की योजना है। और एक देश एक कानून में उनको नहीं दिखता कि सभी गरीबों को का घर हो जाना चाहिए, सभी लोगों को नौकरी होनी चाहिए, सभी की खेती बाड़ी से आमदनी होनी चाहिए, तमाम चीज़ें होनी चाहिए। लेकिन वो कंपनियों के पक्ष में तमाम जो भ्रष्ट माफिया हैं उनके पक्ष में कानून बनाते हैं और संविधान के तमाम जो जनता के अधिकार हैं उनको ख़त्म कर रहे हैं। तो ये सीधे तौर पे आज जो लड़ाई है वो देश बनाम bjp की लड़ाई हो गई है, ये फिर इंडिया बनाम bjp की लड़ाई है। इसलिए सबसे माकूल नाम है और हम समझते हैं कि इंडिया जीतेगा और जो इंडिया पर हमला करने वाले हैं, यहाँ के मजदूरों पर, यहाँ के किसानों पर, यहाँ के छात्रों पर, यहाँ के जो अल्पसंख्यक हैं, यहाँ के आदिवासी हैं, उन पर जो हमला करने वाले लोग हैं उनको इंडिया हराएगा।
तो आपने सुना, ये थे भाकपा माले के विधायक वीरेंद्र गुप्ता जी, जिन्होंने सीधे तौर पे कहा कि हम सभी नियोजित शिक्षकों के लिए और जिन्हें राजकर्मी दिलवाना उनके लिए हमेशा विधानसभा में आवाज़ उठाई और जिनके ऊपर के के पाठक ने कार्रवाई करने की बात कही है, इसके लेकर के हम लोगों ने बिहार के मुख्यमंत्री से भी बात किया और उन्होंने आश्वासन दिया है कि निलंबन जैसी कोई जो है कार्य नहीं किए जाएंगे उनके ऊपर जो शिक्षक जो है गर्दनी बाग में धरना प्रदर्शन को आए थे। दूसरा, इन्होंने ये कहा कि इंडिया जो है बहुत शानदार नाम दिया गया है और 2024 में हमारी अलायंस जो है इंडिया वही जीतेगी। इस तरह के तमाम अपडेट के लिए देखते रहें ek news 24। कैमरामैन जैकी के साथ मैं मनीष, पटना।